हिंदी समझने एवं बोलने वाले सभी छात्र छात्राओं का मेरे channel PHRONTIST पर हार्दिक स्वागत है। यहाँ मैं आपको आसान और सरल तरीके से फ्रेंच भाषा सीखने में आपकी मदद और सहायता करूँगी। आज शुरुआत करते हैं उन किताबों से जो आपको फ्रेंच सीखने में आपकी मदद करेंगी और आपका interest इस भाषा के प्रति और अधिक होता जाएगा। पहली किताब या बुक जो मैं आपको सजेस्ट करती हूँ वो है Dondo modern french course. यह बुक ऑक्सफोर्ड इंडिया पब्लिश करता है और इस किताब के लेखक हैं मिस्यूर माथुरिन दोंदो, जिनका जन्म 8 मार्च 1884 लॉरिया france में हुआ था। यह बुक पहली बार 1929 में पब्लिश हुई थी और तभी से यह एक बेहतरीन फ्रेंच सीखने की किताब सिद्ध हुई है। वैसे तो यह बुक मुझे मेरे स्कूल ने 5th standard में सिलेबस में प्रिस्क्राइब की थी जब मैंने फ्रेंच ऑप्ट की थी। यह बुक देखने में मोटी ज़रूर है, बट घबराइएगा मत। पहली बार तो मैं भी डर गई थी कि कैसे पढ़ें इतने सारे पेजेस, बट यकीन मानिए अगर आप लगन से इस बुक के पहले कुछ पन्ने ही पढ़ लेंगे तो आपको खुद ब खुद समझ आ जाएगा कि फ्रेंच कितनी आसान है। हाँ, एक इम्पॉर्टेंट बात दोस्तों कि आपको अपनी अंग्रेज़ी बहुत मजबूत करनी है। आपकी इंग्लिश की ग्रामर जितनी अच्छी होगी उतनी ही अच्छी आपकी फ्रेंच बनेगी। यह बुक हिंदी में नहीं है, इंग्लिश में है। ये बुक पेपरबैक क्वालिटी में आती है और बहुत छोटू सी है जो आप इजीली अपने बैकपैक्स या पर्सेस में कैरी कर सकते हैं। चलिए अब नज़र इसके प्रीफेस पे डालते हैं, जिसमें दोंदो कहते हैं कि यह बुक का लक्ष्य और कारण सिर्फ इतना है कि फ्रेंच की ग्रामर और वोकैबुलरी को बहुत सिंपल फॉर्म में पेश किया जाए और साथ ही साथ फ्रेंच कल्चर और france के बारे में भी आपको जानकारी मिले। अच्छा, अब इसकी इंट्रोडक्शन की मैं बात करूं तो हम देख सकते हैं कि यहाँ क्विक लेसन्स हैं जैसे कि l'alphabet and les accents etcetera. Book दो भागों में डिवाइडेड है और ईच पार्ट में फर्दर सब पार्ट्स या सब सेक्शंस हैं। For example revision exercises, lectures and conversations. जो रिविजियन या रिविजन्स हैं वो बहुत इंपॉर्टेंट हैं और इसे प्रैक्टिस करना मत भूलिएगा। इस बुक में खास बात यह है कि इसमें इंग्लिश फोनेटिक्स फॉर्म में प्रोनाउंसिएशन दी गई है जो आपको बोलना सिखाएंगी कि वर्ड्स को कैसे बोला जाता है।
अब लेसन्स पे एक नज़र डाल लेते हैं। शुरुआत करते हैं सेक्शन ए से, जो कि है प्रोनाउंसे, मतलब प्रोनाउंसिएशन या कैसे दिए गए शब्दों को फ्रेंच में बोला जाता है। अगला आता है लीजे, सेक्शन बी, जिसका मतलब है रीडिंग पार्ट, जो आपको पढ़ने की प्रैक्टिस करवाता है। और ध्यान दें कि रीडिंग ऊंची आवाज़ में प्रैक्टिस करेंगे तो ही फ्रेंच वर्ड्स बोलने आएंगे। सेक्शन सी है एत्युदिए, मतलब न्यू एंड डिफिकल्ट वर्ड्स को याद करना। सेक्शन डी है रिपोंदे, यानी कि question answers round. Section E आता है रिमार्क्वे, जो आपको डिटेल में ग्रामर टॉपिक समझाता है। और सेक्शन एफ कहलाता है the war, मतलब एक्सरसाइज क्वेश्चंस प्रैक्टिस के लिए। सो स्टूडेंट्स, अगर आप सीरियसली एंड सिंसियरली इस बुक को पढ़ेंगे तो आपका बेस बहुत स्ट्रांग बनेगा और आपकी फ्रेंच बहुत इम्प्रूव होगी। एक बात नोट करें कि इस बुक की आंसर की भी मिलती है या आंसर बुकलेट भी मिलती है, और अगर आप बुक्स को ख़रीदना चाहते हैं इन दोनों बुक्स को, तो मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक प्रोवाइड कर देती हूँ, तो आप ऑनलाइन परचेज़ कर सकते हैं। अदरवाइज़ आपको ईजिली किसी भी बुक स्टोर या बुक शॉप से मिल जाएगा। अगर आप दिल्ली में रहते हैं तो आपको दरियागंज या चांदनी चौक में किसी भी शॉप पे मिल जाएगी। मेरे चैनल पे बने रहने के लिए धन्यवाद।